जय हिंद, स्वागत है आपका Adarsh Vaad में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं भारत के अपकमिंग वेपन्स के बारे में। दोस्तों, इन हथियारों के भारतीय सेना में शामिल हो जाने के बाद भारतीय सेना के ताकत में काफ़ी इजाफा होगा और युद्ध जैसी परिस्थितियों में सेना इनका इस्तेमाल कर दुश्मन के ठिकानों को आसानी से बर्बाद कर सकती है। तो चलिए देखते हैं कौन से हैं वो हथियार। दोस्तों, अब बात करेंगे लाइट टैंक्स की, जिनकी कमी भारतीय सेना ने चीन और भारत के स्टैंड ऑफ के बीच काफ़ी महसूस किया था, क्योंकि चीन ने अपने लाइट टैंक्स को लद्दाख में तैनात कर दिया था, जबकि भारत के पास उनके विपक्ष में खड़ा करने के लिए लाइट टैंक्स नहीं थे। तो भारत को मजबूरी में अपने हैवी टैंक्स डिप्लॉय करने पड़े थे, जिससे भारत को रख रखाव और मेंटेनेंस में काफ़ी मशक्क़त करना पड़ रहा था। तो future को देखते हुए भारतीय सेना ऐसे लाइट टैंक्स को अपने सैन्य बेड़े में शामिल करने का प्रयास कर रही है। दोस्तों, भारतीय सेना पहले रूस के हल्के लाइट टैंक्स यानी स्प्रूट लाइट टैंक के बारे में विचार कर रही थी, लेकिन अब डीआरडीओ और लार्सन एंड टुब्रो मिलकर वज्र हॉवित्जर तोप को हल्के टैंक में बदलने का प्रयास कर रहे हैं। 155 मिलीमीटर कैलिबर वाले वज्र हॉवित्जर से बनाए गए हल्के टैंक का फ़ायदा यह होगा कि उन्हें उच्च ऊंचाई वाले रणभूमि तक आसानी से पहुंचाया जा सकेगा। भारत सरकार ने हाल ही में मेक वन प्रोजेक्ट के तहत देश के कंपनियों को नौ डिफेंस प्रोजेक्ट दिए हैं। इनमें से चार लाइट टैंक्स के हैं। चीन के साथ लद्दाख में संघर्ष के समय भारत ने वहां पर T seventy two, T ninety tanks तैनात किए थे। ये बेहद भारी थे, इन्हें उस ऊंचाई पर ले जाना बेहद मुश्किल था। दोस्तों, भारत का अगला अपकमिंग प्रोजेक्ट है भारतीय मल्टी रोल हेलीकॉप्टर, मतलब इंडियन मल्टी रोल हेलीकॉप्टर, जो एक मीडियम लिफ्ट हेलीकॉप्टर होगा, जिसे हिंदुस्तान एरोनॉटिकल लिमिटेड बना रही है। इसकी संभवतः पहली उड़ान 2024-25 तक होगी। इसका उपयोग हवाई हमला, anti submarine, anti surface, military transport और वीआईपी ट्रांसपोर्ट में किया जाएगा। इनके आने के बाद रूस के एम आई सेवेंटीन और एम आई एटीन को धीरे धीरे हटा दिया जाएगा। इनका पांच पत्तियों वाला मुख्य पंखा होगा और चार ब्लेड वाला रोटर पीछे पूंछ पर होगा। दोस्तों, माना जा रहा है कि इसे उड़ाने के लिए दो पायलटों की ज़रूरत होगी। ये एक बार में 24 से 36 सैनिकों को ले जा सकेगा या फिर 4500 किलोग्राम वजन उठा सकेगा। इसकी लंबाई पच्चीस दशमलव बारह मीटर, ऊंचाई छः दशमलव दो दो मीटर। इसमें दो टर्बोशैफ्ट इंजन लगे होंगे। इसमें 4000 किलोवाट की ताकत देंगे। यह अधिकतम 300 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से उड़ सकेगा। इसकी रेंज 800 किलोमीटर होगी। यह अधिकतम 6700 मीटर की ऊंचाई तक जा सकेगा और इसमें अभी लगने वाले वेपन्स की कोई जानकारी नहीं है। तो दोस्तों, ये रही भारत के कुछ अपकमिंग प्रोजेक्ट्स के बारे में वीडियो। हम आपसे मिलेंगे एक नए वीडियो के साथ। तब तक अपना और देश का ख्याल रखिए। जय हिंद, जय भारत।